नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों polity gk trick आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे संसद, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति से पूछे गए सारे प्रश्न की, और एक एक ट्रिक से देखेंगे कि संसद से, राज्यसभा से और लोकसभा से और राष्ट्रपति से, इन चारों से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन से आर्टिकल के अंदर आते हैं, क्या महाभियोग होता है, कैसे क्या प्रोसेस होता है, हर एक चीज़ का हम लोग डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। साथ ही साथ ट्रिक के साथ जानेंगे कि ये क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं और इसका आंसर क्या हो सकता है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और लास्ट में क्विज का भी क्वेश्चन रखा गया है और ये सारे वीडियो देखने के बाद आपसे टेस्ट भी लगाया जाएगा कि हम लोगों ने इस वीडियो से कितना कुछ सीखा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। दोस्तों अगर आपको हमारा व्हाट्सअप स्टडी ग्रुप ज्वाइन करना है स्टडी मटेरियल के लिए तो nine seven four eight zero five eight one four eight ये हमारा व्हाट्सअप स्टडी ग्रुप है। यहाँ पे बहुत तरह के एग्जाम के लिए तैयारी कराई जाती है और स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लें। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ये सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि पॉलिटी से हर बार क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। चलिए आज का सबसे पहला क्वेश्चन उठाएंगे और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का संविधान जो है, संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है। इसका राइट आंसर होगा ब्रिटिश संविधान से ली गई है। क्वेश्चन पूछता है कि राष्ट्र, संसद का सत्र कौन बुलाता है, तो राष्ट्रपति बुलाते हैं। दूसरी बात, संसद के बारे में एक बात बता दें आपको कि संसद का विवरण जो है संविधान के अनुच्छेद 79 में, आर्टिकल 79 में किया गया है। अब कैसे इसको याद रखेंगे, देखिए सरल क्या है, सरल, स से संविधान यानी 79 पे आएगा, र से राज्य, राज्यसभा 80 पे आएगा और लोकसभा 81 पे आएगा। ये हो जाएगा इसका ट्रिक, ठीक है। यानी संसद आएगा 79 अनुच्छेद, आर्टिकल 79, राज्यसभा आएगा आर्टिकल 80 और आपका लोकसभा आ जाएगा आर्टिकल 81। तो यही चीज मैंने आपको बताया। चलिए अब हम लोग जानेंगे लोकसभा के बारे में। तो लोकसभा की सबसे पहली बात यह है कि लोकसभा को हाउस ऑफ द पीपल भी बोलते हैं या निम्न सदन भी बोलते हैं। कौन सा सदन? निम्न सदन भी बोला जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, जरूर नोट कर लीजिए। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो सन उन्नीस सौ चौवन, नाइनटीन फिफ्टी फोर में लोकसभा को स्थापित किया गया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे बढ़ेंगे, ये संसद का निम्न सदन होता है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल 5 वर्षों का होता है। लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? 5 वर्षों का होता है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इनके सदस्यों का निर्वाचन कौन करता है? जनता करती है। उसके बाद लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो लोकसभा के सदस्य ही करते हैं। लोकसभा उप अध्यक्ष की राष्ट्रपति द्वारा बुलाए गए संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करता है। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष।
इंपॉर्टेंट है। चलिए, ये पांच पॉइंट है Loksabha के बारे में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब हम लोग बात करते हैं योग्यता की, यानी Loksabha सदस्य होने के लिए आपको क्या होना चाहिए, आप योग्य हैं कि नहीं। पहला योग्यता है नागरिक, भारत का नागरिक होना। अगर आप Loksabha अध्यक्ष होना चाहते हैं, Loksabha के मेंबर होना चाहते हैं, तो आप भारत के सिटीजन होना चाहिए। दूसरी बात, आपकी न्यूनतम आयु 25 वर्ष होना चाहिए। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि Loksabha अध्यक्ष होने के लिए, Loksabha सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी वर्ष है, तो वह है 25 ईयर्स। तो नोट जरूर कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब बात करते हैं हम सदस्यों की संख्या। तो Loksabha में कितने सदस्य होते हैं, तो अधिकतम पाँच सौ बावन, फाइव फिफ्टी टू सदस्य मेंबर्स हो सकते हैं। मगर वर्तमान में हमारे Loksabha में सदस्यों की संख्या कितनी है, 545 है, 545 है। यहाँ पे जितने भी डार्क सर्कल किया हुआ है, हाईलाइट किया हुआ है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आपके लाइक और शेयर से हमें मोटिवेशन मिलती है, तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो सदस्यों की संख्या मैक्सिमम कितनी हो सकती है, पाँच सौ बावन हो सकती है, लेकिन वर्तमान में सदस्यों की संख्या 545 है। और इसमें से 545 में से 545 में से 543 हम लोग चूज कर सकते हैं, लेकिन दो जो होते हैं, दो सदस्य होते हैं, वो कहाँ के होते हैं, वो एंग्लो भारतीय समुदाय के सदस्य होते हैं। इंपॉर्टेंट है। अब 543 में जो 530 राज्यों से चुने जाते हैं, 543 में 530 बचे कितने, 15 बचे कितने यहाँ पे, 15, जिसमें से दो एंग्लो भारतीय के हो गए और बच गए 13। तो यहाँ देखिए 530 कहाँ से चुने जाते हैं, राज्यों से चुने जाते हैं, और 13 चुने जाते हैं केंद्र शासित प्रदेशों से। इंपॉर्टेंट है। तो सिंपल सा ब्यौरा ये है कि दो हो गए एंग्लो इंडिया, एंगल एंग्लो से, ठीक है, 13 हो गए केंद्र शासित प्रदेश से, और आपका 530 कितने हो गए, 530 हो गए राज्य से यानी स्टेट्स से। ये इंपॉर्टेंट है, आपको नोट कर लेना है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मंत्री परिषद क्या होता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मंत्री परिषद क्या होता है, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और बिना विभाग के मंत्री के सम्मिलित रूप को क्या कहते हैं, मंत्री परिषद कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री प्लस बिना विभाग के मंत्री को, इन तीनों को सम्मिलित रूप को मंत्री परिषद कहते हैं। अब यह पूछा जाता है कि मंत्री परिषद की अध्यक्षता कौन करता है, यानी अध्यक्ष कौन होता है, तो वो होते हैं प्रधानमंत्री। ठीक है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि मंत्री परिषद ही सामूहिक रूप से Loksabha के लिए उत्तरदायी होता है। कोई भी चीज हो तो उसका उत्तरदायी कौन होता है, मंत्री परिषद होता है, यानी कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और बिना विभाग के मंत्री को मंत्री परिषद कहा जाता है। इनकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री कहते हैं। यहां से 5 नंबर का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बन जाता है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि Loksabha में अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है। यह विपक्ष के द्वारा Loksabha में सरकार को हराने या कमजोर करने के उद्देश्य से रखा जाता है। ठीक है, सपोज करिए बीजेपी की राज चल रही है, बीजेपी का सरकार है और यह है कांग्रेस, कांग्रेस का अपोजिशन है। अगर ये चाहती चाहती तो कह सकती है कि बीजेपी आप अपना बहुमत साबित करिए। बहुमत साबित करने का मतलब कि बीजेपी के जितने भी मेंबर हैं आपके सपो, आपको सपोर्ट करते हैं, आपकी सरकार को सपोर्ट करते हैं कि नहीं, इसके लिए आप अपना बहुमत साबित करिए। तो ये किसके द्वारा रखा जाता है? विपक्ष द्वारा रखा जाता है। कहाँ रखा जाता है? ध्यान रखें, सिर्फ और सिर्फ Loksabha में रखा जाता है। किस लिए रखा जाता है? सरकार को हराने या कमजोर करने के उद्देश्य से रखा जाता है विपक्ष द्वारा। ठीक है, दूसरी बात इंपॉर्टेंट ये है कि अविश्वास प्रस्ताव एक सत्र में केवल एक ही बार लगाया जा सकता है। ठीक है, और कैसे लगा सकता है, प्रोसेस क्या है? कोई एक सदस्य अपोजिशन का, विपक्ष का कोई एक सदस्य लिखित में नोटिस देगा और उस पर 50 सदस्यों के समर्थन होगा, यानी हस्ताक्षर होगा कि हाँ अविश्वास प्रस्ताव लगाया जाए। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि केवल Loksabha में ही रखा जाता है अविश्वास प्रस्ताव। एक क्वेश्चन ये बनता है कि वो पहले प्रधानमंत्री कौन थे जो अविश्वास प्रस्ताव में फेल हो गए थे, यानी अपना मत साबित नहीं कर पाए थे, तो वो उस प्रधानमंत्री का नाम है विश्वनाथ प्रताप सिंह। क्लियर है? इतना इतना इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आज यहाँ से सारे क्वेश्चंस आपका क्लियर हो जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और लास्ट में हम लोग टेस्ट भी लगाएंगे कि हम लोगों ने यहाँ से क्या क्या सीखा है। चलिए आगे बढ़ेंगे और एक क्वेश्चन पूछता है कि सदन की कार्यवाही के लिए न्यूनतम कितने सदस्य प्रेजेंट होने चाहिए सदन में? तो एक बटा दस, सपोज करिए कुल सदन में सौ मेंबर है, कुल कितने? सौ मेंबर, इसका एक बटा दस अगर प्रेजेंट है तब भी, भी सदन की कार्यवाही चलेगी, यानी दस लोग भी अगर मौजूद हैं सदन में तो कार्यवाही शुरू कर दी जाएगी। इंपॉर्टेंट है। चलिए, और इसी चीज को Rajyasabha और Loksabha में क्या बोलते हैं? इसे गणपूर्ति बोलते हैं, यानी सौ में अगर दस लोग भी आ जाते हैं तो उसे क्या बोलेंगे? गणपूर्ति बोलते हैं, एक बटा दस सदस्य आ गए तो। ठीक है, अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि बार बार पूछा जाता है और बहुत ही बेसिक चीज है। पहली Loksabha महिला अध्यक्ष कौन है? तो वो थी मीरा कुमारी। Loksabha के सबसे पहले अध्यक्ष कौन थे? तो होते हैं जीवी मावलंकर। और वर्तमान में Loksabha अध्यक्ष कौन है? तो ये ओम बिरला है। तीन चीज है Loksabha से, पहली महिला अध्यक्ष Loksabha मीरा कुमारी, सबसे पहले अध्यक्ष जीवी मावलंकर, और वर्तमान में कौन है लोक अध्यक्ष Loksabha? तो वो है ओम बिरला। इंपॉर्टेंट पॉइंट था। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Loksabha में शून्यकाल किसे कहा जाता है? तो जैसा कि आप सभी को पता है कि अगर आप ऑफिस भी जाते होंगे तो साढ़े दस से साढ़े दस से एक बजे का टाइम होता है, आप काम करते हैं। फिर एक से डेढ़ डेढ़ बजे तक यानी आधे घंटे के बीच में क्या होता है, ब्रेक होता है, यानी कोई काम नहीं करते हैं आप। उसके बाद फिर आप काम करना स्टार्ट करते हैं। तो ये जो ब्रेक का टाइमिंग है एक से डेढ़, उसको बोलते हैं हम लोग कोई काम नहीं करते तो शून्यकाल। यहाँ पर भी Loksabha में क्या होता है, संसद में प्रश्नकाल और कार्यसूची के मध्य का समय शून्यकाल कहलाता है। प्रश्नकाल क्या होता है, सुबह में बारह बजे तक, सुबह के बारह बजे तक जो यहाँ पे काम चलता है उसको प्रश्नकाल बोलते हैं। और बारह से एक बजे लीव रहती है, छुट्टी रहती है, कोई कार्य नहीं होता, उसको बोलते हैं शून्यकाल। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और कार्यसूची कब होती है, एक बजे से स्टार्ट की जाती है। चलिए अब हम इंपॉर्टेंट बात करेंगे राज्यसभा के बारे में। अब देखिए राज्यसभा को हम लोग क्या बोलते हैं, राज्यसभा को अपर हाउस यानी उच्च सदन भी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए उसके बाद इसकी स्थापना कब की गई थी, तो तीन अप्रैल सन उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू में इसकी स्थापना की गई थी राज्यसभा की। इंपॉर्टेंट है। चलिए अब एक एक चीज इसके बारे में हम लोग देखेंगे और ताकि अच्छे से आपको याद हो जाए। पहला पॉइंट इसके बारे में यह है कि यह संसद का उच्च सदन होता है। दूसरी बात यह है कि संसद सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, यहाँ पे राज्य विधानसभा के सदस्य द्वारा की जाती है। इंपॉर्टेंट है। और Loksabha में क्या था, वो जनता द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। दूसरी बात कि प्रत्येक दो वर्षों में एक बट्टा तीन सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं और नए सदस्य आते हैं। हर दो वर्ष में एक बट्टा तीन सदस्य, मतलब कोई तीन सदस्य जो अभी कार्यकाल में है उनमें से कोई एक सदस्य को हटा दिया जाता है और नए सदस्य उसके जगह आते हैं। इस तरह क्या होता है, राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, इसलिए राज्यसभा को अस्थायी सदन यानी परमानेंट भी कहते हैं, परमानेंट हाउस भी कहते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों कहते हैं स्थायी सदन को, क्योंकि हर तीन सदस्य में से एक सदस्य को दो वर्षों में हटा दिया जाता है और नए सदस्य आते हैं, इसलिए इसे अस्थायी सदन कहते हैं। और Loksabha को अस्थायी सदन भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट था। चलिए अब बात करते हैं कार्यकाल का। तो राज्यसभा में सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, छह वर्षों का होता है, छह वर्षों का। और Loksabha में कितने वर्ष का था, पांच वर्षों का। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति यानी अध्यक्ष होता है और इनका कार्यकाल पांच वर्षों का होता है। तो ध्यान रखें, जो उपराष्ट्रपति होते हैं राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं और इनका कार्यकाल सिर्फ पांच वर्ष का होता है, जबकि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्षों का होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राज्यसभा के उपसभापति को राज्यसभा के सदस्य चुनते हैं। तो उपसभापति किसके द्वारा चुने जाते हैं, राज्यसभा के सदस्य द्वारा चुने जाते हैं। तो इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट था। चलिए अब योग्यता की बात कर लें तो योग्यता वही है कि भारत का नागरिक होना चाहिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये उच्च सदन है, उच्च सदन है तो उम्र भी थोड़ा ऊंचा है, यानी तीस वर्ष यहाँ पर रखा गया है, Loksabha के लिए पच्चीस वर्ष रखा गया है। अब बात करते हैं हम सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा दो सौ अढ़ाई सौ यानी 250 सदस्य चुने जाते हैं, जिसमें से अभी हम लोग वर्तमान में राज्यसभा में 245 सदस्य हैं। 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। किसके द्वारा? 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। 245 में 12 चला गया, बच गया 233। 233 में दो सौ उनतीस राज्यों में से करते हैं और चार जो है केंद्र शासित प्रदेश में से निर्वाचित किए जाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसके पहले वीडियोस अपलोड कर दिया गया है, उसको करीबन करीबन 16 लाख लोगों ने देख लिया है। तो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो नीचे आप जरूर जाके देख सकते हैं। चलिए, राज्यसभा से एक इंपॉर्टेंट नोट ये बनता है कि राज्यसभा के सबसे पहले सभापति कौन है? राज्यसभा के सबसे पहले सभापति कौन थे? तो राधाकृष्णन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बार बार पूछा जाता है। राज्यसभा के पहले उपसभापति कौन थे? तो वह एस वी कृष्णमूर्ति राव, ठीक है। और भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति होते हैं। ये नोट जरूर कर लीजिए आप, ये नोट करने वाली बात है। अगर आपको नोट नहीं करना है तो नीचे दिए व्हाट्सअप नंबर पे आप हमें मैसेज करिए, आपको ये पीडीएफ फ्री में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। भारत के उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति तो कौन है अभी वर्तमान में है? वेंकैया नायडू। और वही क्या होते हैं? राज्यसभा के सभापति होते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। संसद की समितियां, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है कि संसद में कुल कितनी समितियां होती हैं? तो कुल चार प्रकार की समितियां होती हैं, जिसमें से पहला समिति जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहीं से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ से उतना क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। तो हम लोग लोक से, लोक सेवा आयोग समिति इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि संसद की समितियां कितने प्रकार की होती है? चार तरह की होती है। कौन कौन सी? लोक सेवा आयोग समिति, नियम समिति, विशेषाधिकार समिति और तदर्थ समिति यानी एडहॉक कमेटी। अब बात करते हैं हम लोग लोक सेवा आयोग समिति के बारे में। इसमें बात करते हैं तो इस समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? कुल 22 सदस्य होते हैं, जिनमें से 15 लोकसभा से और राज्यसभा के 7 सदस्य होते हैं। इसका अध्यक्ष कौन करता है? लोकसभा आयोग समिति की अध्यक्षता कौन करता है? तो विपक्ष का नेता करता है। अब इस अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो ये लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। ठीक है, क्लियर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब बात करते हैं कि लोक सेवा आयोग समिति करती क्या है, क्या कार्य है उसका। तो वो क्या करते हैं? मंत्रालय के व्यय यानी जो खर्च करता है मंत्रालय और कैग के रिपोर्ट पर विचार विमर्श करती है। Controller and auditor general of India CAG, इसका फुल फॉर्म है controller and auditor general of India. इसके रिपोर्ट पर विचार विमर्श करती है कि ये क्या रिपोर्ट बनाती है, क्या नहीं बनाती है। साथ ही साथ मंत्रालय जो खर्च करती है उसके रिपोर्ट पर विचार विमर्श करती है। चलिए अब परीक्षा में जो बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं और इस वीडियो से हम लोगों ने क्या क्या सीखा वो हम लोग चेक करेंगे। तो चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, आपको नीचे कमेंट करके अपना आंसर बताना है कि आपने क्या क्या सीखा है। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ से, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? अभी अभी हम लोगों ने सीखा है, भारत में संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है। फटाफट आपको नीचे कमेंट करना है।
राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, ब्रिटिश से लिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, संसद के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर है option number A, Rajya Sabha. Upper house यानी उच्च सदन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, राज्यसभा को कब भंग किया जा सकता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कभी नहीं। अभी हम लोगों ने क्या देखा कि एक एक बटा तीन सदस्य को नियुक्त किया जाता है यानी हटा दिया जाता है और उसके जगह दूसरे सदस्य आते हैं, इसलिए क्या होता है ये हमेशा चलता रहता है और ये कभी भंग नहीं किया जा सकता है, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, अस्थायी सदन बोला जाता है राज्यसभा को। अभी आप लोगों ने सीखा है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसदीय प्रणाली में अस्थायी सदनों के नाम बताइए। तो हमको पता है कि राज्यसभा जो है अस्थायी सदन है यानी अस्थायी नहीं है, तो जहां जहां राज्यसभा है उसको हटा देंगे। बचा बी और सी, लोकसभा और विधानसभा और लोकसभा और विधान परिषद। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा और विधानसभा। ठीक है, ये संसदीय प्रणाली में अस्थायी सदन है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो जैसा कि राज्यसभा यानी अपर हाउस है यानी यहाँ पे उच्च सदन है, right answer option number C, तीस वर्ष है। आगे बढ़ेंगे, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय संसद में संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लोकसभा का अध्यक्ष करता है। संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है। संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? Right answer option number A, विपक्ष दल का नेता होता है। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? उच्च सदन है, right answer option number D, छह वर्ष का, सिक्स ईयर्स का। ठीक है, और अगर लोकसभा की बात करें तो पांच साल का होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, दूसरा क्वेश्चन, भारत में कौन कानून कौन बनाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन मिलकर कानून बनाते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन, स्वतंत्र भारत के लोकसभा के सबसे पहले अध्यक्ष कौन थे? अभी मैंने आपको बताया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, right answer option number D, G V Mavalankar. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है बारह, वह प्रधानमंत्री जिसने अपने कार्यकाल में संसद में एक भी सत्र में भाग नहीं लिया, वो कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री थे जिनका नाम क्या है कि कार्यकाल में अपने संसद के एक भी सत्र में भाग नहीं लिए थे। राइट आंसर हो जाएगा option number D, Chaudhary Charan Singh.
दोस्तों ये थे पॉलिटी से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेट। अगर आपको वीडियो पसंद आया थोड़ा सा भी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, वीडियो को बिना लाइक के ना जाए। ये अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उन्हें भी, उनके भी मदद हो पाए, हेल्प मिल पाए। अगर आपको नोट्स चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो नीचे दिए व्हाट्सअप स्टडी ग्रुप से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तीस रुपये प्रति महीने का फीस होता है मात्र, और आपको जो ग्रुप में ऐड करके डेली का डेली पीडीएफ मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है। हर एक एग्जाम्स के लिए अच्छे से तैयारी कराई जाती है। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकॉन आता है उसे भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। रोज़ रात नौ बजे जीके, जीएस, करंट अफेयर्स और करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस का वीडियोज़ आता है, और शाम चार बजे आपके लिए मैथ्स और रीजनिंग की क्लासेज होती हैं, तो वो भी आप ज़रूर नोट कर लीजिए मैथ्स और रीजनिंग की। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.